हेलो दोस्तों, welcome back with the new video. दोस्तों वापस से हम लोग आ चुके हैं अपने scanx के पोर्टल पे एंड आज की वीडियो में हम लोग यहाँ पर टेक्निकल स्क्रीनर्स को और डिटेल में समझेंगे। तो इसके लिए हमें सबसे पहले विजिट करना है scanx dot trade पे एंड यहाँ पर हमें क्लिक करना है स्क्रीनर्स पे एंड यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड से हम लोग क्लिक करेंगे टेक्निकल स्क्रीनर्स पे। इस पेज का डायरेक्ट लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप उस पर से क्लिक करके इस पेज पे डायरेक्टली विजिट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर हमको टेक्निकल स्क्रीनर्स देखने को मिलते हैं, यानी कि ये ऐसे स्क्रीनर्स हैं जो कि अलग-अलग टेक्निकल एनालिसिस की कंडीशन पे बनाए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक है ओवरबॉट आरएसआई स्टॉक्स। तो ये स्क्रीनर आपको ऐसे स्टॉक्स का नाम बता करके देगा जिनमें जो आरएसआई की वैल्यू है वो 75 से ऊपर चल रही होगी। इसके बाद एक और स्क्रीनर है ओवरसोल्ड आरएसआई स्टॉक्स। तो ये स्क्रीनर आपको ऐसे स्टॉक्स के नाम बता करके देगा जो कि कहा जाएगा कि ओवरसोल्ड है एंड उनमें जो आरएसआई की वैल्यू है वो 25 के नीचे चल रही होगी, जो कि क्या दिखाता है कि इन स्टॉक्स में आपको आने वाले दिनों में रिकवरी देखने को मिल सकती है। इसके बाद है हमारा आर वन रेजिस्टेंस ब्रेकआउट। ये ऐसा स्क्रीनर है जो कि आपको ऐसे स्टॉक्स के नाम बताएगा जिन स्टॉक्स ने अभी रिसेंट में ही अपना रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक किया है और ऊपर की रैली दिखाई है। तो इन स्टॉक्स में क्या हो सकता है, आने वाले दिनों में आपको और ज़्यादा रैली देखने को मिल सकती है। ऐसे ही है हमारा यहाँ पर आर टू रेजिस्टेंस ब्रेकआउट, फिर है आर थ्री रेजिस्टेंस ब्रेकआउट, फिर है S one support breakout, S two support breakout, S three support breakout and then है यहाँ पर स्क्वीजिंग रेंज। स्क्वीजिंग रेंज यहाँ पर हमारा एक ऐसा टेक्निकल स्क्रीनर है जो कि हमको बताएगा ऐसे स्टॉक्स का नाम जो कि एक टाइट प्राइस बैंड के बीच में ही ट्रेड कर रहे हैं पिछले कई दिनों से। उनमें क्या हो सकता है, या तो ब्रेकआउट हो सकता है ऊपर की तरफ या फिर ब्रेकडाउन हो सकता है नीचे की तरफ। ऐसे ही ये ऊपर की तरफ तीन और स्कैनर हैं, जैसे कि है डेथ क्रॉसओवर, गोल्डन क्रॉसओवर और मोमेंटम स्टॉक्स। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको 12 टेक्निकल स्कैनर्स देखने को मिल जाते हैं। अभी फॉर एग्जांपल हम लोग एक स्कैनर ओपन करते हैं जैसे कि ओवरबॉट आरएसआई स्टॉक, इस पे मैंने क्लिक किया एंड यहाँ पर आप इसकी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन देख पाते हैं, जैसे कि लिखा है detects stocks where the RSI exceed 75 suggesting a possible upcoming price correction. यानी कि ये ऐसे स्टॉक्स को डिटेक्ट करके आपको बताएगा जिनमें जो आरएसआई की वैल्यू है वो 75 से ज़्यादा है। तो उनमें क्या हो सकता है कि आने वाले दिनों में आपको एक करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिसेंट में ही उनमें एक रैली हुई है जिस वजह से जो आरएसआई है वो 75 तक जा चुका है और उसके बाद उन स्टॉक्स में आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर जैसे कि ट्रेंट का चार्ट ओपन करें तो आप देख सकते हैं डायरेक्टली आपको scanx से बाय और सेल का भी ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ पर से डायरेक्टली बाय और सेल भी कर सकते हो। ये जो ऑर्डर्स हैं ये आपके धन के अकाउंट के ऊपर प्लेस कर दिए जाएंगे। अगर आपके पास धन का डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके अपना धन का डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। उसके बाद scanx को आप पूरा डिटेल्ड तरीके से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर पाओगे। तो अभी हम क्लिक करेंगे यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू वाले आइकन पे, जिससे कि हमारा इसका जो चार्ट है वो ट्रेडिंग व्यू पे ओपन हो जाएगा। ये आप देख सकते हो ट्रेंड का चार्ट ओपन हो चुका है एंड यहाँ पर हम लोग इंडिकेटर्स में अप्लाई करते हैं आरएसआई।
ये हमने अप्लाई कर लिया है RSI को एंड अभी आप देख सकते हैं इसमें जो RSI की वैल्यू है वो 77 पे चल रही है। तो क्लियरली हमें देखने को मिल रहा है कि ये जो ट्रेंड का स्टॉक है वो अभी ओवर वैल्यूड है। वापस आते हैं, ऐसे ही किसी और स्टॉक का चार्ट ओपन कर लेते हैं। For example C D S L. C D S L भी हम क्लिक करेंगे ट्रेडिंग व्यू पे। ये हमारा सी डी एस एल का चार्ट ओपन हो चुका है। यहाँ भी हम लोग RSI indicator apply कर लेते हैं। ये हमने RSI apply कर दिया है एंड RSI की वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं 76 पे चल रही है। तो ये जो स्टॉक है ये भी अभी ओवर वैल्यूड कंडीशन में है। वापस आते हैं हम लोग अपने scanx के पोर्टल पे एंड यहाँ पर हम लोग एक और स्कैनर ओपन करके देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग क्लिक करते हैं यहाँ पर ओवर सोल्ड RSI stocks. इस स्कैनर से आपको ऐसे स्टॉक्स का नाम पता लगेगा जिनमें RSI की वैल्यू है वो 25 से बिलो है। इन स्टॉक्स में क्या हो सकता है, आपको आने वाले दिनों में प्राइस में रिकवरी देखने को मिल सकती है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर एक चार्ट ओपन कर लेते हैं जैसे कि एस्ट्रल। एस्ट्रल पे हम लोग क्लिक करेंगे ट्रेडिंग व्यू पे एंड ये ट्रेडिंग व्यू के पोर्टल पे एस्ट्रल का चार्ट ओपन हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं RSI की जो वैल्यू है वो 25.78 है। तो ये जो स्टॉक है ये अभी ओवर वैल्यूड कंडीशन में है। इसी तरीके से एक और स्टॉक का चार्ट ओपन कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं DHP India, इसका चार्ट ओपन करते हैं ट्रेडिंग व्यू के पोर्टल पे। ये आप देख सकते हैं इस स्टॉक में जो RSI की वैल्यू है वो अभी 20 चल रही है। तो क्लियरली आप देख सकते हैं ये जो स्टॉक है वो अभी ओवर सोल्ड कंडीशन में है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप लोग scanx के पोर्टल पे इन टेक्निकल स्क्रीनर्स का यूज कर सकते हैं। बाकी फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।